Hello guys, welcome back to Z Techknow. और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और नई गाड़ी। गाड़ी तो वैसे ही ये पुरानी है, लेकिन इसमें चीज़ें नई आपको देखने को मिलती है, नया कलर इसमें देखने को मिलता है और बहुत बड़ा एक अपडेट जो इसमें नया वो है इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी पहले भी इसमें आती थी, लेकिन यहाँ पे और भी कुछ चीज़ें ऐड की गई है। तो चलिए जानते हैं नए T V S Ntorq X T edition के बारे में, इसमें क्या क्या जो है आपको नई मिलती है उसके बारे में बात करते हैं। तो आइए। अभी हम बात करते हैं इसके आउटलुक के बारे में, बाहर से इसमें क्या कुछ चेंजेस हुए हैं उसके बारे में। तो सबसे पहला आप विजुअल्स में देखेंगे तो इसमें आपको नया ग्राफिक्स देखने को मिलता है। इसमें फ्लोरेंस नियॉन जो है वो कलर दिया गया है जो काफ़ी आई कैचिंग है, इसे काफ़ी आई कैचिंग बनाती है ये कलर। आप इसका XP जो वेरिएंट था उसमें देखे होंगे रेड कलर आती थी और व्हील भी उसमें आपको रेड मिलता था, बट यहाँ पे व्हील आपको प्योर ब्लैक मिला है। और इसमें सबसे बड़ा अपडेट इसका जो डिज़ाइन है ये भी चेंज हो गया। पहले वाले में आपको डायमंड कट देखने को मिलता था, अभी ये अलग दिया गया है। इसका बेनिफिट आपको ये मिलता है कि पहले वाले व्हील काफ़ी हैवी थी तो वहाँ पे वेट ज़्यादा था छः के जी का, इस गाड़ी में छः के जी का वेट आपको कम देखने को मिलता है, जो इसके परफॉर्मेंस में अलग इफेक्ट डालती है इसके चलाने में। दूसरा ये ग्राफिक्स आप देखेंगे यहाँ पे पूरा नियॉन है, ये सारी चीज़ें नियॉन है। एंटॉर्क आपको येलो वही फ्लोरेंस ग्रीन में आपको देखने को मिलता है। 125 XT की बैजिंग यहाँ पे देखने को मिलेगी। और उसके बाद यहाँ पे भी आपको दो है एक नया चीज़ देखने को मिलता है TVS इंटेलिगो। इसका बेनिफिट क्या है कि इसमें आइडल जो स्टार्ट स्टॉप सिस्टम होता है वो चीज़ यहाँ पे ऐड हो गई है। तो ट्रैफिक में ये पाँच दस पाँच सात सेकेंड के बीच में बंद हो जाती है अगर आप इसको एक्सेलरेट नहीं करेंगे तो, और जैसे ही आप एक्सेलरेट करेंगे वापस ये चालू हो जाएगी। यहाँ पे भी T V S one twenty five की ब्रांडिंग जो है आपको अलग देखने को मिलती है, जो इसे काफ़ी प्रीमियम लुक देती है। इस गाड़ी का सबसे बड़ा अपडेट है वो है इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल। पहले भी डिजिटल थी, लेकिन यहाँ पे जो आपको दो पार्ट में कंप्लीट डिजिटल दिया गया है। यहाँ पे आपको कंप्लीट TFT display मिलता है, ये आपका जो है LED है। इन्फॉर्मेशन की बात करें तो इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। इसमें आपको व्हाट्सअप वगैरह के नोटिफिकेशन, इंस्टाग्राम के नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। फूड डिलीवरी का भी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको मिल जाता है, नोटिफिकेशन। साइड स्टैंड आपकी लगी हुई है वो दिख जाती है। इसका जो ये डायलर है ये काफ़ी प्रीमियम देखने को आपको मिलता है। यहाँ पे आपको दो मोड मिलती है, यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं।
ये स्ट्रीट मोड में चला गया है। स्ट्रीट मोड में आपको कुछ इस तरीके का इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको क्लॉक मिल जाएगा, यहाँ पे डेट मिल जाएगा, यहाँ पे कितना पावर यूज़ कर रहे हैं वो परसेंटेज में दिखाएगा। इको मोड यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपको दिखा रहा है। और यहाँ पे क्या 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 इन्फॉर्मेशन मिलती है, तो यहाँ पे ट्रिप एफ मिलता है। इसका मतलब ये होता है कि लो फ्यूल होने से ट्रिप एफ जो है एक्टिवेट हो जाती है। यहाँ पे ओडो मिलता है, यहाँ पे स्पीडो मिलता है आपको, यहाँ पे फ्यूल गेज मिलता है। उसके बाद चेंज करते हैं तो आपका स्पोर्ट मोड में आ जाता है। यहाँ पे परफॉर्मेंस गाड़ी से अच्छी मिलती है। सेम यहाँ पे क्लॉक वगैरह देखने को मिल जाएगा, डेट भी यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे राइडिंग सिंस आपका जो कितने घंटे से गाड़ी चला रहे हैं वो भी यहाँ पे आपको जो है रिकॉर्ड होता है। उसके बाद यहाँ पे चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं स्पोर्ट मोड में। यहाँ पे आपका लैप दिखाएगा, है ना, जीरो टू सिक्सटी आप कितने देर में अचीव किए वो दिखाएगा। यहाँ पे टाइमर आपको दिखा देता है, स्पीडोमीटर, बाकी फ्यूल गेज यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे इको और पावर का सिंबल देखने को मिलता है। अगर इको में चलाएंगे तो यहाँ पे ग्रीन एक्टिवेट हो जाता है, पावर में चलाएंगे तो आपका ये साइड स्टैंड यहाँ पे दिया गया है, साइड स्टैंड इंडिकेटर है, इंजन किल स्विच के साथ में आती है। साइड स्टैंड लगेगी तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। बैटरी वोल्टेज यहाँ पे देखने को मिल जाता है। राइड स्टार्ट करना है आपका लैप का, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। राइड स्टार्ट बेस्ट लैप आपका क्या रहा है इस गाड़ी में, वो यहाँ पे रिकॉर्ड होता है। तो इन्फॉर्मेशन जो है इसके कंसोल में भर भर के दिया गया है। इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे इसके ऐप के साथ में तो वहाँ पे और भी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलता है। टर्न बाय टर्न नेविगेशन यहाँ पे दिया गया है, तो बहुत सारे फीचर्स दी गई है। ट्रिप ए ट्रिप बी दिया है, सर्विस रिमाइंडर दिया गया है। तो इन्फॉर्मेशन के बारे में तो बात ही अभी पूरी नहीं कर सकते, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस गाड़ी में आपको दिया गया है इस कंसोल में। प्रीवियस जो रेस एक्सपी एडिशन आती थी वहाँ पे आपको जो है वॉइस कमांड का अपडेट मिल गया था, वो चीज़ इस गाड़ी में भी आपको कैरी फॉरवर्ड होके मिलती है, जिसका स्विच आपको यहाँ पे दिया गया है। तो इससे आप वॉइस कमांड के थ्रू जो भी कमांड देना है यहाँ पे दे सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है। आइडल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम आपको मैं बताया इंटेलिगो टेक्नोलॉजी के साथ में यहाँ पे आती है। अगला एक अपडेट यहाँ पे छोटा सा आप देखेंगे, इसका जो फ़ैन है प्रीवियस वाले में रेड कलर में आती थी, यहाँ पे भी ये जो है आपको नियॉन कलर में दिया गया है। तो ये कुछ खासियत है इस गाड़ी की, हर एक चीज़ इसमें नियॉन कलर में दिया गया है। बाकी जो फीचर्स है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं, जो प्रीवियस ntorq में पूरी आती थी जो इसमें भी आती है। तो इसका एग्जॉस्ट नोट सबसे बड़ा यूएसपी था, वो यहाँ पे फुल स्पोर्टी एग्जॉस्ट नोट मिलता है। इसका साउंड जो है वो बहुत ही बेहतरीन है, मैं आपको एक बार फायर करके सुनाता हूँ। साइड स्टैंड हटाने के बाद ये गाड़ी चालू होगी। तो इसके एग्जॉस्ट का साउंड जो है ये बहुत ही बेहतरीन है इस गाड़ी में। बाकी सारी चीज़ें भी जो है इसमें काफ़ी प्रीमियम इस्तेमाल की गई है। इसका जो डिज़ाइन है वो एयरक्राफ्ट से इंस्पायर है, तो आपको हर जगह कर्व्स देखने को मिलते हैं। ये ग्रैब रेल आपको स्प्लिट देखने को मिलता है, फ्यूल टैंक आपको एक्सटर्नल देखने को मिलता है। इसका जो ये फुट रेस्ट है पिलियन के लिए, ये भी प्रीमियम है, काफ़ी एल्युमिनियम का स्ट्रॉन्ग दिया गया है।
और इसका जो रियर का डिज़ाइन है, यहाँ पे बाइक टाइप की आपको ब्लिंकर्स देखने को मिलती है। इसके टेल लैम्प जो है ये टी शेप में मिलता है, ये प्रीवियस जो थी वहाँ से भी यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड होकर आपको मिलती है। और दूसरी बड़ी यूएसपी जो है इसका टायर है। यहाँ पे दोनों व्हील में आपको 12 इंच का टायर देखने को मिलता है और रियर स्पेशली यहाँ पे 110 सेक्शन का टायर देखने को मिलता है, 110 80 12 इंच का, जो इसे बहुत ही स्टेबल बनाती है हाई स्पीड में, कॉर्नरिंग पे। सामने में भी जो है आपको 100 बाई एटी सेक्शन का टायर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको मिलती है R T race tune F I की ब्रांडिंग। इसमें आपको फ्यूल इंजेक्शन इंजन दिया गया है। फ्रंट में ब्रेकिंग की बात करें तो यहाँ पे टू ट्वेंटी एम एम का डिस्क ब्रेक मिलता है। कॉम्बी ब्रेकिंग के सिस्टम में ये काम करती है, मतलब रियर ब्रेक और फ्रंट ब्रेक एक साथ अप्लाई होती है। अब बात करते हैं गाड़ी के परफॉर्मेंस के बारे में। तो इस गाड़ी में जो आपको पावर बहुत ही बेहतरीन मिलता है, ये सबसे बेहतरीन स्कूटर थी 125 सीसी में जो सबसे ज़्यादा पावर आपको निकाल कर देखती थी। इसका जो रेस एडिशन आता है वहाँ पे आपको 10.2 bhp का पावर देखने को मिलता है। इसमें जो है 9.3 bhp का पावर आपको देखने को मिलता है 7000 rpm पे। इसका जो टॉर्क है 10.2 NM के आसपास का मिलता है, वो भी काफ़ी बढ़िया है 5500 rpm पे। माइलेज की बात करें तो ये गाड़ी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड है, तो माइलेज यहाँ पे आपको उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा जो बाकी 125 जैसे एक्टिवा हो गया, एक्सेस हो गया, उसमें मिलती है। यहाँ पे आपको 40 का माइलेज जो है डिसेंट सा मिल जाता है, अच्छे से गाड़ी को चलाएंगे तो। इंजन की बात करते हैं तो यहाँ पे 125 सीसी का इंजन मिलता है जो एयर कूलिंग है, फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम पे काम करती है। और इस गाड़ी की खासियत है 125 सीसी स्कूटर में 3 Valve आपको किसी में देखने को नहीं मिलता था, जो ये गाड़ी आपको देती है, जिससे इस गाड़ी का परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। अप्रिलिया की बात अलग है, वो थोड़ा और भी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी है, तो उसमें भी आपको 3 Valve देखने को मिलता है, बट यहाँ पे TVS Indian brand है जो आपको ये स्कूटर सेगमेंट में पहली बार करके दिखाई है। सस्पेंशन वगैरह गाड़ी की थोड़ी सी स्टिफ है क्योंकि ये परफॉर्मेंस स्पोर्ट स्पोर्टी स्कूटर है, तो यहाँ पे सस्पेंशन को थोड़ा सा स्टिफ रखा गया है। तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक मिलता है और रियर की बात करें तो वहाँ पे आपको हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिलता है स्प्रिंग वाली। रियर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है इस गाड़ी में। 3 Valve की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। एक चीज़ इस गाड़ी में थोड़ी सी कमी लगी मुझे, क्योंकि एक्सटर्नल फ्यूल कैप यहाँ पे दिया है, बट आपको की निकाल कर यहाँ पर इसे ओपन करना पड़ता है, तो अल्टीमेटली जो है आपको सीट से उतरना ही पड़ता है और उसके बाद जो है आपका राइट करेंगे तो आपका सीट अनलॉक होगा, लेफ्ट करेंगे तो फ्यूल ओपन हो जाता है। बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे अच्छा खासा बूट स्पेस मिल जाता है 22 लीटर के अराउंड, और यहाँ पे बूट लैंप भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको बैंड दिया गया है तो आप पेपर वगैरह यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। आपको ये DRL देखने को मिलता है जो काफ़ी प्रीमियम लगती है, और यहाँ पे आपको जो है LED headlamp complete दिया गया है। इसकी विजिबिलिटी भी जो है बहुत ही बढ़िया है। ब्लिंकर आपको यहाँ पे मिलता है, एक्स स्मार्ट एक्स कनेक्ट की ब्रांडिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। ये बाकी चीज़ें जो है कॉमन पहले जो आती थी वही है। हैंडल के साइड में जहाँ पे स्विचेस दिए गए हैं वहाँ पे आपको कार्बन फाइबर सा टच थोड़ा सा देखने को मिल जाता है।
अब बात करते हैं ntorq में कौन कौन से सीरीज़ मिलती है, मतलब वेरिएंट इसमें क्या क्या मिलता है, क्योंकि जब से ये गाड़ी लॉन्च हुई है कुछ ना कुछ समय के बाद इसमें कुछ ना कुछ अपडेट आपको मिलता गया है। उस वजह से गाड़ी का जो वेरिएंट आपको यहाँ पे पाँच मिलते हैं, पाँच वेरिएंट इस गाड़ी में आती है। यार ये हॉर्न हाईवे के करीब है तो यहाँ पे हॉर्न वगैरह का आपको थोड़ा थोड़ा नॉइज़ बैकग्राउंड में आते ही रहेगा। तो मैं बात कर रहा था वेरिएंट के बारे में, तो सबसे बेसिक वेरिएंट जो आता है जिसमें नॉन डिस्क मिलता है आपको, वो उसकी प्राइस है सेवेंटी सेवन थाउजेंड के अराउंड एक्स शोरूम दिल्ली। उसके बाद इसका जो अगला वेरिएंट आता है वो है रेस एडिशन। उसके बाद जो वेरिएंट आपको देखने को मिलता है T V S Ntorq one twenty five, जो आपका ब्लैक पैंथर, आयरन मैन और कैप्टन अमेरिका वाला सीरीज़ था, वो एडिशन इसमें देखने को मिलता है, उसे सुपर स्क्वाड एडिशन कहा जाता है। तो तीन वेरिएंट यहाँ पे हो गए। उसके बाद जो आपको अगला वेरिएंट मिलता है T V S Ntorq race XP edition, जो बहुत ही पावरफुल है, दिखने में बहुत ही स्पोर्टी है। इसका भी रिव्यू मैंने किया हुआ है, वो वीडियो भी आपके जाके देख सकते हैं आई बटन में। उसके बाद ये वाली वेरिएंट आती है T V S Ntorq X T। तो टोटल यहाँ पे आपको पांच वेरिएंट TVS Ntorq में देखने को मिलते हैं। अब वेरिएंट टू वेरिएंट प्राइस की भी बात करते हैं, कितना डिफरेंस है इसके प्राइस में सारे वेरिएंट में। तो नॉन डिस्क वेरिएंट ntorq की प्राइस है seventy seven thousand rupees ex showroom Delhi. उसके बाद डिस्क वेरिएंट की eighty one thousand five hundred rupees, race edition की eighty five thousand rupees, super squad edition की एटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ और रेस एक्सपी की एटी नाइन थाउजेंड रुपीज़। और XT की जो वेरिएंट है इसकी प्राइस है ninety seven thousand rupees ex showroom Delhi. और ये दिल्ली की प्राइस है, स्टेट टू स्टेट इसकी प्राइस एक्स शोरूम भी वेरी करती है, ऑन रोड तो वेरी करेगी ही करेगी क्योंकि वहाँ पे आरटीओ का टैक्सेस वगैरह बहुत अलग होता है। और छत्तीसगढ़ में एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो यहाँ पे आपको एक लाख पाँच हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस पड़ती है छत्तीसगढ़ में। रेस एडिशन से इसमें प्राइस में कितना डिफरेंस है, तो यहाँ पे नौ हज़ार रुपये के करीब आपको डिफरेंस देखने को मिलता है एचपी और XT में। और नई T V S Ntorq X T आपको बाय करनी है तो आप ईशान TVS को कांटेक्ट करिए। ये गाड़ी यहाँ पे टेस्ट राइड के लिए अवेलेबल है, आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं। स्टॉक में भी ये गाड़ी अभी आपको अवेलेबल हो जाएगी। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा, ntorq में क्या क्या अपडेट थे ये आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जब भी राइड करें तो हेलमेट ज़रूर पहने। मिलते हैं एक और नई वीडियो में नई गाड़ी के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।